नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का my GK course tricks channel पर। दोस्तों आज हम आपके लिए 30 most important computer gk का क्वेश्चन एंड answer लेके आया हूं, जो कि सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना मत भूलिएगा। और एक बात ध्यान रहे, यह वीडियो 30 टॉप computer gk का पार्ट 29 वीडियो है, पार्ट 29 वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, IBM क्या है? दोस्तों IBM एक कंपनी है, IBM एक कंपनी है। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि IBM का फुल फॉर्म क्या होता है, तो IBM का फुल फॉर्म होता है international business machine. Next question, question number 2, प्रथम पीढ़ी के Computer में क्या प्रयोग करते थे? Vacuum tube, vacuum tube. Question number 3, Microsoft corporation का संबंध किस उद्योग से है? Computer सॉफ्टवेयर से। क्वेश्चन नंबर 4, सॉफ्टवेयर के लिए एक अन्य शब्द क्या है? सिस्टम है। सॉफ्टवेयर के लिए एक अन्य शब्द सिस्टम है। क्वेश्चन नंबर 5, Computer प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है? आउटपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है। क्वेश्चन नंबर 6, Computer में बिल्ट परमानेंट मेमोरी को क्या कहते हैं? रोम कहते हैं, रोम, ROM। अगर आपसे पूछा जाए कि रोम का फुल फॉर्म क्या होता है, तो रोम का फुल फॉर्म होता है read only memory, read only memory. Question number 7, computer को बनाने वाले फिजिकल कंपोनेंट्स को क्या कहते हैं? हार्डवेयर कहते हैं, hardware. Question number 8, HTML का फुल फॉर्म क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होता है। क्वेश्चन नंबर 9, URL का विस्तृत रूप, यानी कि URL का, URL का फुल फॉर्म क्या होता है? Uniform resource locator, uniform resource locator. Question number 10, IBM का पूर्ण नाम क्या है? IBM का फुल फॉर्म होता है international business machine. Question number 11, UPSC का विस्तृत रूप क्या है? UPSC का फुल फॉर्म क्या होता है? Uninterrupted power supply, uninterrupted power supply. Question number 12, किस प्रकार के डिजिटल फाइलें ईमेल में से संबंधित हो सकती है? दोस्तों सही जवाब है संगीत, डॉक्यूमेंट एवं photo. Question number 13, physical और नेटवर्क लेयर के बीच में कौन सी लेयर पाई जाती है? Data link layer, data link layer. Question number 14, computer में किसी शब्द की लंबाई मापते हैं बीट से। Computer में किसी शब्द की लंबाई बीट से मापते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है? एरर होता है। किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है? एरर होता है। क्वेश्चन नंबर 16, सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर है लेजर प्रिंटर। सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर लेजर प्रिंटर है। क्वेश्चन नंबर 17, सूचना राजपथ किसे कहते हैं? इंटरनेट को। सूचना राजपथ किसे कहते हैं? इंटरनेट को कहते हैं। Next question, question number 18, email के जन्मदाता कौन है? रे रे टॉमलिंसन। ईमेल के जन्मदाता कौन है? Ray Tomlinson. Question number 19, CPU का अर्थ क्या है? यानी कि सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? सीपीयू का फुल फॉर्म होता है central processing unit, central processing unit. Question number 20, Anupam क्या है? अनुपम एक सुपर Computer है। अनुपम एक सुपर Computer है। क्वेश्चन नंबर 21, भारत में विकसित परम सुपर Computer का विकास किस संस्था ने किया? सी डैक ने किया था, सी डैक ने। Question number 22, computer, computer data की सबसे छोटी इकाई क्या है? बिट है। Computer डाटा की सबसे छोटी इकाई बिट है। Question number twenty, twenty three, Apple क्या है? एप्पल एक चतुर्थ पीढ़ी का Computer है। एप्पल क्या है? एप्पल एक चतुर्थ पीढ़ी का Computer है। क्वेश्चन नंबर 24, आधुनिक Computer की खोज कब हुई थी? आधुनिक Computer की खोज 1946 ईस्वी में हुई थी, 1946 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 25, Computer का हिंदी नाम क्या है? संगणक है, संगणक। क्वेश्चन नंबर 26, सबसे पहला Computer का नाम क्या है? एनिक है, एनिक। सबसे पहला Computer का नाम एनिक है। Question number 27, data processing का अर्थ क्या है? वाणिज्य उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना। क्वेश्चन नंबर 28, क्रे क्या है? क्रे एक सुपर Computer है। दोस्तों जब भी आपसे पूछा जाए कि क्रे क्या है, क्रे एक सुपर Computer है। क्वेश्चन नंबर 29, दस सौ चौबीस एम बी कितने जी बी के बराबर होता है? एक जी बी के बराबर होते हैं, यानी कि एक जी बी में दस सौ चौबीस एम बी होते हैं, दस सौ चौबीस एम बी होते हैं। क्वेश्चन नंबर 30, Computer की, Computer की अस्थायी स्मृति यानी कि अस्थायी मेमोरी को क्या कहते हैं? रोम कहते हैं, रोम, आर ओ एम। अगर आपसे पूछा जाए कि रोम का फुल फॉर्म क्या होता है, तो रोम का फुल फॉर्म होता है read only memory, read only memory. तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा।